नमस्कार यूपी मिस्रा का इंसाइट जारखन के और से जोहार इंगे यूपी मिस्रा इंसाइट जारखन पस्टाखान आज मैं आपको बुद्ध के तीन नक्षत्रों में जिनका जन्म हुआ है उनके लिए पुनरवशू नक्षत्र इस्थित गुरू क्या फल देंगे नक्षत्र गुरू में इस्थित राहू क्या फल देंगे यह मैं बताऊंगा I am repeating बुद्ध के तीन नक्षत्रों में जिनका जन्म हुआ है उनके उनके लिए गुरू के नक्षत्र में इस्थित राहू कैसे रहेंगे यह मैं बताने जा रहा हूँ तो बुद्ध के तीन नक्षत्र होते हैं आसलेशा दूसरा जेस्था और तीसरा रेवती सिरियल वाइज से सिरियल के हिसाब से आसलेशा नौवा नक्षत्र है यह अठारवा नक्षत्र है और यह सताइस्वा नक्षत्र है तो हम लोग बुद्ध से काउंट करते हैं राहू को सो बुद्ध केतू सुक्र सूर्य चंद्र मंगल राहू गुरू यह आठमा हुए यह हमेंने लिख दिया हूँ बुद्ध बुद्ध एक दो तीन चार पाँच छे साथ और आठ आठ का मतलब होता है परम्मित्र जन्म संपत विपत छेमा परत्यारी सादक बाधक मित्र तो बुद्ध के तीन नक्षत्रों में चाहे उनका जन्म आसलेशा में हुआ है चाहे जेश्ठा में हुआ है चाहे रेवती में हुआ है ऐसे नक्षत्र वालों को पान फलदाई हैं अच्छे हैं शुब हैं अनकूल है फेवरिवल है तो एक बात हुई और ये तीनों नक्षत्र करकरासी में राहु चारों चारण में रहते हैं राहु का ये जो आसलेशा है आसलेशा चार में होते हैं आसलेशा और इनके 1, 2, 3, 4 चारों पार्ट मनें फुल आसलेशा तेरे डिगरी बीस मिनट चार नमबर में रहते हैं और जेस्था होता है जेस्था पूरा का पूरा चारों चरण आठ नमबर में होता है और उसी तरह से रिवती रिवती के चारों चरण एक, दो, तीन, चार आप चरण बोलिए, पार्ट बोलिए, टुकड़े बोलिए एक नक्षतर तेरा डिगरी बीस मिनट का होता है इसको चार टुकड़े में डिवाइड किया गया है एक एक टुकड़े को चरन बोलते है या पार्ट्स बोलते है या संस्कृत में पद बोलते है पी-ए-डी-ए देखे इस आसलेशा नक्षत्र में पहले आसलेशा को बोल दे रहा हूँ आसलेशा नक्षत्र में एक चीज बहुत ही विशेस है आसलेशा नक्षत्र में आसलेशा में इस नक्षत्र में आसलेशा में पांच स्टार हैं तो इसको एक एकदम सर्क्ल रूप में जिदी हम लोग मिला देंगे तो ये एक सर्क्ल हो जाएगा तो रिश्यो ने इसको कल्पना किया एक साप से इस इस नेक वेस्टन साइड में भी इसको सर्पेंट ही बोलते हैं वाटर सर्पेंट हाइड्रा सर्पेंट वाटर सर्पेंट पानी में रहने वाला एक साप लेकिन हम लोग के हैं इसको जल से सम्मद्धित करते हैं कारण की करकरासी जल में है इसलिए इसको जल तक्तु से इंडिकेट करते हैं साप कैसा जो जल में है धौणवाज साप बोली हम लोग दियात में बोलते हैं एक साप पानी में रहता है उसके काटने से विश्ण नहीं होता तो ये आसलेशा नक्षत्र के अपने बहुत गुण है आसलेशा नक्षत्र के जो लोग होते हैं उसको ये राक्षस गर्ण में आता है और एक क्वल्ड साप है स्नेक है ये भी ठीक नहीं है और इसके देवता नाग देवता है किंग ओफ सर्वेंट सर्पेंट और इसके कुछ अच्छे बुरे होने से ये कुछ विशेस रिजल देते हैं अब राहू को भी साप बोलते हैं सनी को भी लंबाई से जिसमें लंबाई हो चोड़ाई मुटाई नहीं हो सनी बोलते हैं जैसे केस और सर्प को भी लंबाई से ही बोलते हैं असलेशा लंबाई से हो है लेकिन यहां पर यह गोल हो गया है तो पर्टिक्लर स्टार असलेशा अस बिकम ए राउंड शेप तो इस असलेशा में जो गुण है इस वो ऐसा है कि इसके आँखों में असलेशा नक्षट रबालों का जो आँख है वो साप के ऐसा आँख है जो भीतर तक ढुग सकता है मतलब वो एक दृष्टी से देख करके जज़ कर सकता है डीपली ज़ज़ कर सकता है कि आदमी कैसा है यह इस्पेशल क्वालिटी है और इसमें महंता भी बहुत है जैसे आसलेशा जदी किसी के भी कुण्ली में लगन आसलेशा लगन का है लगन में आसलेशा नक्षत्र है तो आदमी महान हो जाता है जिससे रिशी अरवंदो और बलवान भी होते हैं इनमें सकती भी बहुत होती है सामर्स भी बहुत होती है मतलब हम आपको आसलेशा नक्षत्र के बारे में हलका समझा रहे हैं बता रहे हैं सरी बता रहा हैं ये जो ग्रेट बॉक्सर अब तक के मुहम्मद अली उनका भी यही लगन था सरीर था लगन मने सरीर तो इसमें दिब्बेता है इसमें सकती है इसमें सामर्थ है और पहचानने के सकती है भीतर तक आपको देखकर क्यों पहचानने हैं कि आप सही में अच्छे हैं भले हैं बुरे हैं दोस्ट हैं सत्रू हैं मित्र हैं समान हैं इतनी इतनी सकती है इस नक्षत्र में और जिदी किसी का चंदरवान इस नक्षत्र में आ जाए तो वो उस आदमी में मिशेस गुन हो जाता है वर्ल्ड फेमस भी हो सकता है महत्मा गांधी जैसे महत्मा गांधी का भी जो रासी था वो करक रासी था और उनका भी करक रासी में आसलेशा नक्षत्र में ही जन्म लिया था जन्म रासी उनका आसलेशा था तो इसमें महांधा के भी बहुत बड़े गुन है जिदी चंदरवा हो या लगन हो आपका तब भी एक और योगी थे स्वामी क्रिया नंद महान बेखती थे ये भी जो लोग पराने लोग हैं ये सब जानते हैं और जदी आपका सूरज आसलेशा नक्षत्र में है तो ये रानी एलिजाबेट का भी यही था डॉक्टर बीवी रमन जो अब तक के बेस्ट एस्ट्रोजर आधुनिक जुक में हुए हैं इनके ऐसा एस्ट्रोजर अगले 10,000 साल में पैदा नहीं लएगा और पीछे भी कोई नहीं था तो इस असलेशा नक्षत्र में महानता बहुत है गुन बहुत है देखे कुछकुछ नक्षत्र ऐसे हैं ये संधी के नक्षत्र है जंक्षन स्टार है, 9 is a junction star, एक triangle, isolis triangle, यह जो त्रिकोन का जो ऐसा isolis triangle है, थोड़ा डीटेल में इसले बता रहो हो कि इस नक्षत में कुछ महांता है, यहां पर यह नौमा और दस्मा है, यहां पर नौमा नक्षतर खतम होता है, यहां पर 0 और 1 है, यह जिरो और 1 है, यहां पर 18 और 19 है, यह junction stars कहलाते हैं लोग, इसमें जो जन्म लेते हैं, उन में कुछ बिसेस्ता जरूर आ जाती है, एक तो संधी में होने के कारण, दोनों नक्षतर है, तो कुछ तो इसका भी गुन, उसका भी गुन आ गया, और इसमें एक और बात है, जो लोग जन्म लेते हैं, वो मूल लक्षतर में कहलाते हैं, एजंक्शन स्टार, तो डिफेक्ट भी डवलप करते हैं, कुछ रोग भी डवलप करते हैं, अब यह रोग जो डवलप करते हैं, चुकि विश्की बात सुरू होती है, तो फूड पोईजनिंग, और बोटापा बोटापा इनका खास रोग है, जिदि ये लोग मोटे ना हो, तो इनके सरीर में जहर भी ना हो, मतलब स्वस्थर हैं, बिलकुल स्वस्थर हैं, खाना जिदि संतुलित खाएं, तब भी रोग ना हो, न तो पूर रही टेते हैं, लोग भोजन जैसे तैसे खा लेते हैं, इस में रोग होती है इसकी मनने वो जंक्षिन स्टार होने के कारणी इसमें आ गया है और नर्वस के सिस्टम में नर्वस सिस्टम यह थोड़ा वीक होता है तो यह इस नक्षत्र से राहू मित्र तारा के जोन में आ गये लेहाजा यह राहू या विजात्य लोग या बीधर्मी लोग या दूसरे धर्म के लोग या विदेशों के लोग ये स्याम बढ़ के लोग मिस्टिरियस प्रकृति के लोग भी आपका कुछ नहीं बिगाड सकते हैं वो सभी आपके मित्र होंगे आपको कहीं डरनी की जरूत है ही नहीं ये जनमजात गुण है आप तो महत्मा गांदी हो महत्मा गांदी को जो सत्रू मिला था उससे बड़ा सत्रू किसी को नहीं मिला इन्होंने ऐसे बिटिस समराट से पंगा लिया जिसके राज में सूरज नहीं डूबता था महात्मा गांधी का सत्रू इतने बड़े अन्ततह बिजे महात्मा गांधी की हुई और बिटिस सर्स इंडिया छोड़ करके निकल गए बाग गए तो इसमें बहुत महानता है डरने की कोई बात नहीं है जो मिथुन रासी के जो राहू आये हुए है आपको डरने का कोई बात नहीं है कि शक्ससे जोर्स लेकिन कि यह जो करकर आसी है चार नंबर में जो आपका आसलेशा है इस आसलेशा के लिए अगें यह ट्वल्थ हाउस में आ गये यहां से एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नौ दस एगार अबारा कि यह में आने का मतलब है कि यह आपके खर्चे के जोन में आ गये तो आसलेशा नक्षतर वाले थोड़ा ध्यान रखें इस बात का कि आप बैर्थ के खर्चे ना करते हो 12th house हमेशा expenditure को इंडिकेट करता है 12th house journey को इंडिकेट करता है बिर्थके जर्नी ना करें short journey को इंडिकेट करता है बहुत लम्बी जर्नी नहीं छोटी छोटी जर्नी लेकिन जर्नी होते हैं जब जैसे इसमें आ जाएंगे छे मार्च के बाद रहू तो यह सब फल देने लगेंगे हैं आइम टॉकिंग बिट्विन 6-3-19-2-12-9-19 तो यह रहू आपको आसलेशा नक्षत्र को कुछ नहीं करेंगे लेकिन आपके सरीर से द्वादस हो गए तो आपके सरीर को खटाएंगे परशान करेंगे दोडाएंगे हैरान करेंगे खर्चा करेंगे ट्रेवल में डालेंगे और आपके बाएं आख में भी तकलिप दे देंगे या आपके आखों में तकलिप दे देंगे और ये बिचित्र ढंग से, मिस्टेरियस वे से ये धर्म के प्रती भी जागरूक कर देंगे जैसे आप सपने में भगवान देखोगे आपको हैसास होगा कि कहीं भगवान है आसपास में ऐसा धक्का लगेगा, ऐसा मन में बैठेगा कि हाँ भगवान तो है मैंने ये सोचा तो हो तो दिखाई दे दिया आ गया मैंने ये सपना देखा तो ये मिल गया, इस तरह से कुछ आभवास होगा आसलेशा नक्षत्रवाले, तो आपके लिए ये बिलकुल ठीक है सिर्फ आपको ध्यान जो देना है आसलेशा नक्षत्रवालों को कि आपका फूड पोईजनिंग ना हो, आपको एक्सपाईरी मेडिसीन आप ना खा लेते हो, ये देख लीजे, या जो मेडिसीन खा रहे हैं वो इर्रेगुलर नहीं होते हो, विश्च, पोईजन, मेडिसीन, और आर्थराइटिस की सिकायत ना हो, ट्वल्थ हाउस को पैर बोलते हैं, पैर का नीचे जिसमें उंगलिया होती हैं, सुपली, उंगलिया, तल्वा, उस सब जगह कुछ कस्ट नहीं हो, और, फीट को भी बोलते हैं पैर को भी इसमें बोलते हैं, और, आपके मांसिक, संतुलन आपको बना के रखना है, क्रोध नहीं होना, विश मने क्रोध, विश मने एंगर, पॉईजन है ये, राक्षा स्तत्व है ये, ये नरगन नहीं है, देवता गन नहीं है, राक्षा स्तत्व है, तो इसमें क्रोध हदिक हो जाता है, तो जिदि ये क्रोध ना हो, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो आसलेश नक्षत्र को भी ये राहू ये शुभ रिजल्ट दे रहे हैं इसके बाद मैं जेश्ठा नक्षत्र इसको ले रहा हूँ जेश्ठा जेश्ठा नक्षत्र के भी स्वामी बुद्ध ही होते हैं मैंने कहा कि बुद्ध के तीन नक्षत्र अठारवा नक्षत्र जेश्ठा कहलाता है और जेश्ठा नक्षत्र आठ में पड़ता है और यहां तीन में राहू है तो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ नमबर में ये जेश्ठा आया तो ये कहां से है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ तो जेश्ठा नक्षत्र से ये राहू तो तो जेश्ठा नक्षत्र तो मित्र का है इसको जरू समझ लिए जेश्ठा नक्षत्र के लिए भी राहू मित्र के समान फल दाई है लेकिन ये आठ नमबर में है और ये तीन नमबर में है तो यहां से ये मिर्त्यों और चत्रों के गर में आ गए तो जेश्ठा नक्षत्र में जितने लोग जन्म लिये हैं वो ध्यान रखे कि छो तीन से लेके बारह नौ तक आपके सरीर में कोई कस्ट ना हो जल के द्वारा कोई कस्ट ना हो कारण की आठ नमबर भी स्कॉर्पियों बोलते हैं इसको और ये जलत अत्व है और राहू बिथुन रासी में हैं ये वायू तक्त्व है लेकिन जलत अत्व से वायू तक्त्व बिप्रित हो जा रहा है यहां पर तो जो जेश्ठा नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ है राहू आपके मित्र होते हुए भी आपको वो फल नहीं देंगे जो आसलेशा के लिए जतना अच्छे दे रहा है वो नहीं देंगे तो जेश्ठा के भी कुछ रोग होते है जेश्ठा अल्सो गिप सम सम प्रॉब्लम कुछ तो रोग देंगे ये तो जेश्ठा भी जो रोग देते है वो लगभग थोड़ा सा similar होते हैं करन की आठमा जो जगह है ये जांग को बोलते है आठ नमबर काल पुरुस का ये जंगह है पौटी करने का जगह है ये या हाइड्रोसिल जो जगह है फोता बोलते है हाइड्रोसिल और उसमें रहने वाली जो दो गुलियां है टूब वाल्स उसको भी बोलते है तो आपको अपनी जांग की रक्षा करनी है नावी से नीचे और घुटने से उपर का जो छित्र है that has to be protected जनिटल पार्ट्स ओवरीज मस्कुलर प्रॉब्लम मास्पेसियों में खिचाब ना आ जाए और गर्दन एक गर्दन में भी तकलिफ होती है और पेट में तकलिफ होती है महलाओं को जदी ये जेस्ठा नक्षत्र में जन्म हुआ है या चंद्रमा है तो एक चीज़ पर ध्यान देजिएगा आपको ब्रिस्ट कैंसर होने का डर है एक परसंट आधा परसंट लेकिन आप उस जोन में आ जाती हो तो ध्यान रखना चाहिए हमेशा हेल्प जो है न प्रिविंशन इस बेटर देन क्योर थोड़ी भी संभाव वना है तो उस रास्ते में जाना ही क्यों और पता ही क्यों पूछना टेक कियर अफ यूर हेल्थ तो सिर्फ जेस्ठा नक्षत्र वाले जितने लोग है उनको राहू कुछ कस्ट दे सकते हैं अब यहां से मृत्यू के जगह में तीन नंबर हैं तीन नंबर वायू को बोलते हैं वायू तत्व तो विंड के कारण भी प्रॉब्लम हो सकते हैं कफ़बाद पित बात बात को एर बोलते हैं और निक गर्दन की मैं एक घटना अपने नाती का सुना चुका हूं जब छेक के उमर में थे पांच छेक के उमर में थे और पढ़ने बैठते थे तो बोलते थे कि गर्दन में दर्द हो रहा है गर्दन में दर्द हो रहा है हमका सर में दर्द होता है, पेट में दर्द होता है, सब कुछ तुम गर्दन में दर्द क्यों बोलता है, बार-बार, तुमको पढ़ने का मन नहीं है, मास्टर सहवाय हैं, तो गर्दन में दर्द हो गया, and I was a fool, ऐसे ही इतिफाक से कभी-कभी मैं बुक का रिवीजन करता रहाता हूँ, तो नक्षतर का जब रिवीजन कर रहाता, तो देखा कि जेस्ठा नक्षतर जंखा से ज़्यादा गर्दन पर भी इंफैस हो जाता है, तो गर्दन में पेन देता है ये, तो अनुभब और अध्यान दोनों जरूरी है, एस्ट्रोलजी में, और छोटी से छोटी चीज़ को इग्नोर करने की चीज़ नहीं है, एक दिमाग में बैठा लेना है कि हाँ ये गर्दन भी है, आठ नुमर मनें, जेस्ठा विश्यस करके गर्दन है, अब क्यों गर्दन है, मैंने अपने मन में एनलेसिस किया और इस पिक्चर को बैठा लिया कि इसको फिर गलती ना हो, वो यूँ हमने बैठा आया कि ये ब्रिस्चिक है, स्कॉर्पियो है और इसमें एक डंक है, तो उसके डंक के नीचे का जो हिस्सा पोच है, जो जिसमें वो डंक रहती है, वो एक कर्वट गोला कार की ऐसा है, और वो, मैंने कहा कि गर्दन भी होती हैं, हमारे गुरुजी थे, उनका गर्दन काफी लंबा था, तो वकल हुआ गुरुजी उनको हम लोग बोलते थे बच्पन में, गाउं में, तो हमने एक कहानी बना करके दिमाग को फीट कर दिया, कि जेस्ठा मिन्स नेक, तो ध्यान रखिएगा, समझने के लिए मैंने आपको बताया, I explained this thing simply to learn, तो ये जेस्ठा नक्षत्र वालों को सिर्फ अपने स्वास्त की रक्षा करनी है, और कोई बात नहीं है, लेकिन माल या कोई रोग हो भी जाता है आपको, कोई रोग हो गया, माल या इस बात को हम, accept किया, तब भी ये नक्षत्र जो है, राहु जो है, आपके जोन में है, तो ये रोग शूड जाएगा, ये रोग आपको कस्ट नहीं देगा, और जेस्ठा नक्षत्र में साधी बिया में ध्यान दिया जाता है, कि जदी आपका जेस्ठ पुत्र है, तो आप जेस्ठ पुत्र से साधी नहीं कर सकते हैं, ऐसे बेक्ती से साधी नहीं, ब पहला बच्चा बेटा हो और पहला बच्चा बेटी हो जेस्ट पुत्र और जेस्ट पुत्र की बिवान ही होती, बहुत सारे कारण है इसके पीछे, तो ये जेस्था के बारे में हमने आपको बता दिया, बजगे रेवती, रेवती इस दे लास्ट स्टार अकास में ये गुलाई में एक अकास का पत है और इसी में 27 नक्षत्र है तो ये लास्ट जो स्टार है ये जो लास्ट स्टार है इसका नाम है रेवती दे लास्ट, दे फाइनल, दे मोक्षा, दे ज्यान, अन्तिम ज्यान, अन्तिम पाठ ये रेवती बताते है हलाकि ये भी जंक्षन स्टार में है इससे भी कोई बच्चा जन्म लिया है तो उनके लिए भी पूजा पाठ और ये सारी चीज़ें करानी पड़ेगे तो भगवान विश्ण की पूजा की जाती है जिदी कोई रोग हो कस्ठ हो जायर बुद्ध में बुद्ध दे बैस्नवाइट गरा तो वो वहाँ पर ध्यान देना पड़ता है थोड़ा रिवती नक्षत्र में 32 स्टार्स हैं यह फेंट यह नौट ब्राइटर देखें यह जो स्टार्स वगर की बात में बोलता हो ना यह सुनने में अटपटा लगता है और बोलते यूसल इसकी जरुत क्या है नई सर फल कथन में इसकी जरुत होती है बहुत सारे चीजों में प दिन सम्टाइमस इट गिफ्स नंबर गिफ्स डेज नंबर गिफ्स मंथ तो बहुत सारा इसमें भीतर में डिटेल चुपा हुआ है लेकिन समझने के लिए आप समझ लेजे कि उसमें बत्तिस्तारा होता है फेंट है यह नाट तो ब्राइट अन्ड इस चोन बारा नंबर जो रेवती है तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एगारा बारा यहां पर बारा पड़ेगा और यहां पर रेवती है तो यह रेवती नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ है उनको भगवान विश्णु की पूजा करनी चाहिए ज़िए आपको कोई कस्ट हो तो क्या कस्ट हो सकते हैं देखे एक तो बुद्ध जो है हमेशा स्कीन को इंडिकेट करता है जदि आपके बुद्ध के साथ सूरज है या मंगल है तो आपका स्कीन ड्राई है बुद्ध के साथ केतु है तो फोड़े फुन सी आ जाएंगे तो बुद्ध के साथ पापक ग्रह नहीं होने चाहिए और बुद्ध को 14 डिगरी से सूरज से दूर होना चाहिए 14 डिगरी से दूर होना चाहिए तब जाकर के बुद्ध स्वस्त होता है बुद्ध सिक्षा के वारे में बताते हैं मैं तीनों नक्षत्र के लिए बोल रहा हूँ बुद्ध असलेशा भी बुद्ध जेश्ठा भी बुद्ध रेवती भी बुद्ध तो इन नक्षत्र वालों को सिक्षा से कुछ खास लगाव होता है ये निकेन प्रकारे ना सिख्षा एक चाप्टर होता है लाइफ का अब जदी ये राहू शुभ है तो आपके सिख्षा से सम्मदित जितनी चीज़े है ठीक है इस किन से सम्मदित जितनी चीज़े है ठीक है बारा नौ तक इसलिके राहू आपके फैबरेबल पोजिशन में है बिजातिय लोगों से भी आपको लाब होगा जैसा ब्रिश्चिक रासी को होने और करक रासी में होने वाले नक्षत्र में जो असलेशा है जेस्ट है उनको मिलेगा वो इसे मीन रासी वाले में मिलेगा और इसमें जो ठहुना में हैं इंकल प्राबलम भी होते हैं इसमें और वरी संसिटिव और नर्वस डिजॉर्डर की बात रहती है मीन रासी में इसलिए लास्ट फाइनल रासी इसलिए कभी-कभी ऐसी होती है कि आपको सपने में कुछ ऐसी चीज़े दिखाई देने लगे कि आपको अच्छा भी लगे और डर भी लगे ऐसे सपने आने लगे जिदि बार बार ऐसे सपने कभी छे मेने तीन मेहने में नहीं आये तो आपको लगा कि कुछ खो गया है कुछ बाकी है ये बिचित्र सा संबेदन सील सरीर बना देता है The man is very sensitive जिसमालिया किसी का तीन नंबर है और उसी में बुद्ध है तो लड़का बहुत sensitive है उस पर पाप प्रहौ पड़ा तो बच्चा कुछ संगत में आ जाएगा पढ़ने लिखने में मन नहीं होगा और राइटिंग तो कभी नहीं करेगा भोल के भी नहीं करेगा लेकिन बुद्ध पर जिदी शुभ प्रभाव है छे नंबर में भी लग में बुद्ध है और उस पर शुभ प्रभाव है और बुद्ध भी वहीं पर है तो he will be evergreen hero और 60 साल का होगा तो 45 साल का लगेगा जैसे देवानंद सिनमा में थे सदबाहर hero बोलते हैं थे उनको उनके चेहरे पर उमर नहीं दिखाई देती थी तो इस रेवती नक्षतर वाले में भी जल्दी उमर का प्रभाव नहीं पड़ता है हाँ आपके चंद्रमा या आपके लगनी आपके सूरज पर बहुत बुरा प्रभाव नहीं हो तो या तीनों में से दो पर भी शुप रहा पड़ता है तब भी आपके सरी ठीक रहेंगे तो यह बुद्ध जो है यहाँ आसलेशा जेस्था रेवती इन सबों को फल दे रहे हैं यह राहू लेकिन यहाँ से एक दो तेन चार चौथे घर में पड़ रहे हैं यह और चौथा घर हमने कहा था कि यह सुख का घर है दर्टी के सारे सुख सिख्षा कॉलेज की और आपकी माता जी इन सब्सक्राइट करता है तो रेवती नक्षतर वालों को थोड़ी सी माता जी के प्रती आपकी जो मम्मी हैं या दादी हैं जो पुराने लोग हैं फीमेल उन पर आपको विशेज ध्यान देना पड़ेगा या उनके साथ कोई समस्या या कठिनाई हो सकती है जदी बृद्ध हैं तो अतिकस्ट पैरों से चलने में कस्ट होगा ठेवने में कस्ट होगा सरीर कलांग्त हो जाएगा मीन रासी वालों के लिए बोलो हूँ क्योंकि मीन रासी से तीसरा नंबर जो है एक, दो, तीन, चार, चोथे गर में पड़ता है और सुख भी मिलेगा ये सबते हैं लेकिन वो इस तरह से मिलेगा कि लगेगा कि अच्छा नहीं भी मिलता चल जाता सुख मिलेगा या मिला आपको तो आप तबज्जो नहीं दे रहा है भगवान ने दिया है लगते हैं कि बलनो आ गया ये भी है और जो लोग सिक्छार थी हैं, बिद्यार थी हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, कहीं पर गए हैं कॉलेज होस्टल में रहते हैं तो आपको जो रूम पार्टनर मिलेगा कॉपरेट जरूर करेगा लेकिन वो लड़का आपके लाइक नहीं है मित्र नहीं है जदि आप उसके बातों में आ करके उसी के तरह आचरन कर रहे हैं तब तो बुरा है, तब तो आप साप बन जाओगे स्नेक बन जाओगे, राहू बन जाओगे उसके अंदर जो गुण है, जो चीज है वो आप ले सकते हो, बस इससे अधिक नहीं तो ये मीन रेवती के लिए भी राहू बहुत अच्छे हैं तीनों नक्षत्र के लिए आसलेशा, जेस्था, रेवती सबसे ज़्यादा शुब दे रहे हैं, वो आसलेशा को जेस्था को उससे कम रेवती को बीच में रखते हैं रेवती is a positive जैसे मैं यहाँ पर आसलेशा को मैं तीन स्टार दे रहा हूँ रेवती को दो स्टार दे रहा हूँ और जेस्था को one एक रइच दे रहा हूँ तो आसलेशा बहुत अच्छे रेवती वाले भी बहुत अच्छे के समान और जेस्था वाले गुड इस जोन में आप रहेंगे तो ध्यान रखिए यह ज़्यादा दिन तो है नहीं नो महिना है यहाँ च्छे महिना है तो च्छे महिने में आपको यह देखना पड़ेगा again I am repeating my words कि आप एफ ओर में रख करके देखिए कि रेवती वालों की कुड़ली में जदी तीन नंबर में एक दो पाप ग्रह हैं तब तो कस्ट दे सकते हैं जदी एक भी शुब ग्रह है मालिक गुरु है गुरु चंडाल योग बनेगा बनने दीजे लेकिन गुरु अपना गुन तो राहू में देगा ही ना और राहू अपना गुन गुरु में देगा इसलिए यह रह से बहुत कम स्ट्राजर यूस करते हैं कि जब दो ग्रह एक साथ सटे हो और महादसा चल रही हो किसी भी ग्रह की तो वो ग्रह अपना रिजट कम देते हैं तो इसलिए कभी कभी जो आप फलकतन बोल रहो हो वो नहीं मैच करता है लगता है कि क्या नाप सना बोलना है साथ एक भी बात नहीं मिल रही है उसका कारण यह है कि यह इस सिस्टम को भूल जाते हैं कि महादसा और अंतरदसा बोलने में बहुत सारे रूल है उसमें एक रूल यह भी है तो रेवती नक्षत्र वाले लोग से जादा सिर्फ जेस्ठा नक्षत्र वाले ध्यान रखिएगा अपना आपका सनी ठीक होना चाहिए आपका गुरू ठीक होना चाहिए और सूरज जिस जिस महीने में ठीक है उस महीने में तो कोई डर नहीं है लेकिन माल लिया सूरज भी मिथुन रासी में आ गए जेस्टा नक्षतरवाले को बोल रहा हूँ सूरज भी आपके मिथुन रासी में आ गए और दुर्भग्य से उहाँ पर पहले से मंगल बैठा हुआ है तो दो दो सूरज हो जाएंगे एक सूरज माने आग दूसरा मंगल माने आग दो दो आग हो गए और मिथुन रासी है तो स्कीन बोलते हैं मिथुन रासी को बुद्ध को स्कीन बोलते हैं और यहाँ पर विश भी है So you may have some skin problem Dermatology जाना पड़ेगा बार बार आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा तो यह सब थोड़ी सी बात कही है आप अपने कुली को जरूर जाज कीजिएगा जितनी बातें मैं बोल रहा हूँ थोड़ा मैंने आपके नक्षतर के बारे में भी बताये कि यह नक्षतर जंक्षतर स्टार है That is why I have taken little more time for explaining this star also ऐसे तो जब मैं रासी फल बोलता हूँ तो स्टार के बारे में बताता ही हूँ और जब बीच में बोलूँगा यह खतम हो जाएगा आप यह से आज हमने आपको बुद्ध के बारे में बताये तो एक केतू और सुक्र दो और बताने हैं तो यह सिस्टम कटम हो जाएगा तो आज यहीं तक इती सुभम तेहन दो निनाग गें चोहर